आपके साथ आप शीक पुंडी नई लाइफ स्टाइल ने लोगों को इतनी बिमारियों से नवाज दिया कि लोग अब इनसे बाहर नहीं निकल पा रहे और नतीजा है कि लीवर फेल होना ऐसे में डॉक्टरों का कहना है अगर इंसान अपनी जिंदगी में परिवरतन लाए त कैसे आप अपने लीवर को आज के दौर में बचा कर रख सकते हैं इस रिपोर्ट में देखिए हमारे शरीर में मौझूद सभी अंग हमारे लिए बहुत ज्यादा एहम होते हैं उनमें लीवर इनी ज़रूरी अंगों में से एक है जिसे अपने कई एहम कारियों के लिए जाना जाता है लीवर ना सिर्फ पाचन और मेटाबॉलिजम को बहतर बनाता है बलकि ये पोशक तत्वों के भंडारन के साथ ही शरीर में मौझूद टॉक्सिंस को बाहर निकालने का भी काम करता है ऐसे में लीवर का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है ताकि ये अपना क सही तरीके से कर सके जी हाँ उत्त्राखंड में चकोतरा नाम का फल भारी मात्रा में पाया जाता है ये फल देखने में मोसं भी या फिर संत्र की Hubble की तरह व्यापक रूप से खेती नहीं की जाती लेकिन ये कुछ शेत्रों में ज्यादा मात्रा में पाया जा सकता है ये फल अपने स्वास्त्य लाबों के कारण देश बर में फेमस है इसे ताजा खाया जा सकता है जूस बनाकर भी उसका पिया जा सकता है या फिर सलाद, मिठाई, या फिर किसी और पे में या फिर किसी डिश में भी इसे उपियोग किया जा सकता है अगर बात करें चकोत्रा के फायदे की तो ये विटामिन C, पोटेशियम, मेगनीशियम और फाइबर जैसे जरूरी पोशक तत्वों का एक बढ़िया श्रोत माना जाता है इसमें थोड़ी मात्रा में विटामिन जैसे विटामिन B6, विटामिन A और तरीके के विटामिन भी होते हैं देश के मशूर नुट्रिस्टिनिस्टों की माने तो इस फल में जादू इगुन है जो इंसानी शरीर को फायदा पहुँचाता है विज्यानिकों की माने तो चकोत्रा में विटामिन C की मात्रा बहुत ज्यादा होती है विटामिन C एक शक्तिशाली एंटियोक्सिडेंट है जो इम्यून पावर को मजबूत करता है चकोत्रा में मौझूद पोटेसियम रक्ट चाप को नियंतित करने और हर्दय रोक के खत्रे को कम करने में मदद कर सकता है ये कोलेस्ट्रोल के स्तर को कम करने में काफी मददगार साबित होता है और हर्दय चकोत्रा में कैलोरी कम और फाइबर अधिक पाया जाता है जो वर्दन घटाने में भी मदद कर सकता है और आपको लंबे वक्त तक भरा हुआ महसूस करा सकता है ये रक्त सरकरा के इस्तर को नियंतृत करने और ज्यादा खाने से रोकने में भी मदद कर सकता है चकोत्रा में मौझूद फाइबर सामगरी, पाचन में सुधार और कब्स को रोकने में मदद कर सकती है ये मलत्याग को नियरंतित करने और स्वस्त्य पाचन तंत्र को बढ़ावा देने में भी मदद कर सकता है तो आप इससे समझ सकते हैं कैसे चकोत्रा इंसानी लीवर, दिल और बोडी के अन्य अंगों को मजबूत और सुस्त्त रखता है डोक्टरों की माने तो चकोत्रा में मौझूद एंटियोक्सिडेंट्स लीवर को डेमिज होने से बचाते हैं और लीवर के कारिय में सुधार करने में भी मदद कर सकते हैं इसे अब समझ सकते हैं कि कासे यह ज़ादूई फल आपके लीवर को स्ट्रोंग करता है आप चकोत्रा के इस ज़ादूई गुलों पर क्या राय रखते हैं अपनी राय हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं नमस्कार